Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ IGNOU के चार बड़े अपडेट्स के बारे में जो अभी अभी रिसेंटली IGNOU की तरफ से पब्लिश किए गए हैं, और ये चारों अपडेट्स आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना। तो बात करते हैं पहले अपडेट की। तो फर्स्ट अपडेट जो IGNOU की तरफ से अभी रिसेंटली अपडेट किया गया है वो है आपके, अ, दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्ज़ाम के रिज़ल्ट का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टेटस 27 जून का आपको स्टेटस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मैं आपको रिफ़्रेश करके भी दिखा देता हूँ। तो ऐसे स्टूडेंट्स जिनका कि काफ़ी टाइम से रिज़ल्ट पेंडिंग था, ऐसे स्टूडेंट्स का, कई सारे स्टूडेंट्स का जो रिज़ल्ट है वो आज के इस अपडेट में पब्लिश किया गया है। तो आप भी अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हो अगर आपका रिज़ल्ट अभी तक पब्लिश नहीं हुआ है तो। नेक्स्ट अपडेट की अगर मैं बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट है, अ, दिसंबर 2023 रीवैल्यूएशन का, जो रिसेंटली IGNOU की तरफ से आज ही अपडेट किया गया है। तो स्टेटस भी आप देख सकते हो, 27 जून का आपको स्टेटस यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो जो स्टूडेंट्स ने रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया है वो स्टूडेंट्स भी अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। और जो नेक्स्ट अपडेट IGNOU की तरफ से पब्लिश किया गया है वो है आपका असाइनमेंट स्टेटस का। तो ऐसे स्टूडेंट जो अपने असाइनमेंट स्टेटस को लेकर, अ, प्रॉब्लम में है, यानी कि उनका अगर असाइनमेंट स्टेटस अपडेट नहीं हो रहा है काफ़ी टाइम से, तो IGNOU ने 24 जून को एक नया असाइनमेंट स्टेटस का अपडेट दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये स्टूडेंट हैं, इनका जो असाइनमेंट स्टेटस है वो एक सब्जेक्ट का अपडेट किया गया है 24 जून को। और आप भी अपना जो स्टेटस है उसको चेक कर सकते हो, क्योंकि 24 जून से पहले 19 जून को भी कई सारे स्टूडेंट्स का जो असाइनमेंट स्टेटस है वो भी अपडेट किया गया था, और ये रीसेंट अपडेट है असाइनमेंट्स का। नेक्स्ट अपडेट की मैं बात करूं तो वो स्टूडेंट जिनका कि रिज़ल्ट अपडेट हो गया है, चाहे वो दिसंबर 2023 का हो, चाहे वो दिसंबर 2023 रिवैल्यूएशन का हो, चाहे फिर वो असाइनमेंट का स्टेटस हो, अगर आपका इन तीनों में से कुछ भी चीज़ अपडेट हुई है तो उन स्टूडेंट्स का जो मार्क्स है वो उनके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो गए हैं। तो आप अपना ग्रेड कार्ड भी चेक कर सकते हो अगर आपके जो, अ, असाइनमेंट स्टेटस है वो अपडेट हो गया है या फिर आपका कोई भी रिज़ल्ट आ चुका है, क्योंकि अल्टीमेटली जो ये ग्रेड कार्ड है यहाँ पर आपके मार्क्स जो हैं वो अपडेट होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर अगर आपके मार्क्स अपडेट नहीं होते हैं तो आपका जो मार्कशीट है वो जनरेट नहीं होगी, क्योंकि ग्रेड कार्ड का जो स्टेटस है वो कंप्लीट होना चाहिए। तो आई होप ये जो चार अपडेट हैं इसके लिए मैंने आज की ये वीडियो बनाई थी। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video, thank you so much.